दोस्तों, आप यहाँ पर जो ये Switch Board देख रहे हैं, इसका Connection किस तरह से करना है, चलिए वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर जो ये switch आप देख रहे हैं, इस switch का Connection इस Five pin socket के साथ करना है, ठीक है। और इधर में जो ये दोनों socket है, इन दोनों socket का जो Connection होगा वो डायरेक्ट रहेगा, ठीक है। चलिए अब इसे पलटते हैं। पलटने के बाद आपको बताते हैं कि इसमें किस तरह से Connection करना है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पर जो ये switch का ऊपर वाला टर्मिनल है, यहाँ से आपको क्या करना है, ये जो socket का ये एल वाला ये जो टर्मिनल है, आप यहाँ पर देखिए एल लिखा हुआ है, ये वाला टर्मिनल, इसमें आपको वायर जोड़ देना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको आगे बताता हूँ कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैंने switch का जो ऊपर वाला टर्मिनल है, यहाँ से मैंने socket के इस वाले टर्मिनल वायर जोड़ दिए जहाँ पर एल लिखा हुआ है, ठीक है। अब switch का जो नीचे वाला टर्मिनल है, यहाँ से आपको इस socket के नीचे वाले टर्मिनल में वायर जोड़ देना, फिर यहाँ से आपको यहाँ पर वायर जोड़ देना जहाँ पर एल लिखा हुआ है, तो इस एल वाले टर्मिनल में आपको वायर जोड़ देना है। तो मैं यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने switch के नीचे वाले टर्मिनल से इस socket में वायर जोड़ दिया, फिर इस socket से इस socket में वायर जोड़ दिया। इस तरीके से यहाँ पर ये वायर मैंने जोड़ दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए एन लिखा हुआ है, तो ये एन वाला टर्मिनल है, तो यहाँ से आपको देखिए ये जो Two pin socket का ऊपर वाला टर्मिनल है, यहाँ पर वायर जोड़ना है। फिर यहाँ से आपको क्या करना है, ये जो Five pin socket का जो ये एन वाला टर्मिनल है, देखिए यहाँ एन लिखा हुआ, तो इसमें ही आपको वायर यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जोड़ देना है। तो मैं यहाँ पर वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वायर जोड़ दिए जो ये एन वाला टर्मिनल है, फिर यहाँ से मैंने इस Two pin socket का इस वाले टर्मिनल वायर जोड़ दिया, फिर यहाँ से देखिए मैंने ये जो एन वाला टर्मिनल है इसमें वायर जोड़ दिया। अब इसमें फेज और न्यूट्रल Connection करना है, तो फेज का Connection कहाँ करना है और न्यूट्रल Connection कहाँ करना है, इसे आप समझिएगा। फेज का Connection आप यहाँ कर सकते हैं, या फिर फेज का Connection आप यहाँ कर सकते हैं, या फिर आप फेज का Connection यहाँ कर सकते हैं। न्यूट्रल का Connection आप देखिए कहाँ पर करिएगा, तो न्यूट्रल Connection आप देखिए यहाँ कर सकते हैं, या फिर आप न्यूट्रल Connection यहाँ कर सकते हैं, या फिर आप न्यूट्रल Connection यहाँ कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, फेज का Connection यहाँ पर कर देता हूँ और न्यूट्रल Connection यहाँ पर कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये रेड वाला वायर है ये फेज का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया, और ये जो ब्लैक वाला वायर है ये न्यूट्रल का वायर है जिसे मैंने यहाँ पर जोड़ दिया। इस तरह से ये Connection कंप्लीट हो जाता है उन लोगों के लिए जिनके घर में अर्थिंग का Connection है ही नहीं। बहुत से भाई कमेंट करते हैं कि सर आप चलाकर दिखाते नहीं, तो चलिए आज मैं आपको चलाकर भी दिखा देता हूं। तो मैं क्या करता हूं, इसमें पहले लाइन दे देता हूं, उसके बाद आपको चलाकर दिखाता हूं, ठीक है।
इस बोर्ड में मैंने लाइन दे दिया। अब देखिए यहाँ पर जो ये switch है इसका Connection इस Five pin socket के साथ है और ये दोनों socket डायरेक्ट है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसे लगा दिया, switch ऑन हो गया, ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, ठीक है। अब ये जो दोनों socket है डायरेक्ट है, तो इसमें मैं इसे लगाता हूँ तो देखिए ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। अब मैं इसे यहाँ पर लगाता हूँ तो देखिए यहाँ भी बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो इस तरह से ये बिल्कुल सही काम कर रहा है, इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, आप इसे ध्यान से देख लीजिए। ये जो Connection किया गया है ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके घर में अर्थिंग का Connection नहीं है। जिनके घर में अर्थिंग का Connection नहीं है उनको सिर्फ इतना ही Connection करना है, इससे अधिक बिल्कुल Connection नहीं करना है, ठीक है। लेकिन जिनके घर में अर्थिंग का Connection है उनको इसमें और भी Connection करना होगा। तो उनको इसमें क्या करना होगा, जो ये Five pin socket है इसका जो ऊपर वाला ये टर्मिनल है ये वाला, यहाँ से इस Five pin socket का जो ऊपर वाला टर्मिनल ये वाला है, तो यहाँ से यहाँ वायर जोड़ देना होगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से यहाँ वायर जोड़ लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि क्या करना है आपको। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से यहाँ वायर जोड़ दिए हैं। अब क्या करना है, इसमें अर्थिंग का Connection करना है। तो अर्थिंग का Connection कहाँ पर करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अर्थिंग का Connection आप यहाँ पर कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अर्थिंग का Connection कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने ये ग्रीन वाला वायर से यहाँ पर अर्थिंग का Connection कर दिया। यहाँ पर ये ग्रीन वाला वायर अर्थिंग का वायर हो जाता है, ये ब्लैक वाला वायर न्यूट्रल वायर हो जाता है और ये रेड वाला वायर फेज का वायर हो जाता है। तो इस तरह से ये Connection कंप्लीट हो जाता है उन लोगों के लिए जिनके घर में अर्थिंग का Connection है। तो जिनके घर में अर्थिंग का Connection है उनको इतना Connection करना पड़ता है, ठीक है।